कि आज की वीडियो मेर्च से संबंदित है आज का प्रशने आपके सामने एक घड़ी को 820 रुपए में बेचने पर उतना ही लाब होता है जितना की 650 रुपए में बेचने पर हानी होती है घड़ी का क्रेमूल क्या है तो चलिए इसको हल करते हैं भई हल करने से पहले चैनल प ोटी करिए तक हमा यहां पर दिया गया है की एक घडरी है कि- आरसो बीच में बेचा जाता है तो लाँप होता है जो कि टेक स consistent trading और अगर उसी वस्तू को मतलब उसी घड़ी को जह है आठ सवरी 650 रुपए में 650 रुपए में बेचा जाता है तो क्या होता है लॉस होता है मतलब भानी होती है तो घड़ी कहा हमें क्रेमूले ग्याद करना है कैसे आएगा भाई तो हम यहां पर क्रेमूले मान लेते हैं एक्स रुपए एक्स रुपए अच्छा यह बताओ कि लाभ करशे निकालते हैं प्रॉफिट प्रॉफिट हम निकालते हैं विक्रेमूले से क्रेमूले क्या करते हैं घटा देते हैं विक्रेमूले क्या है यहां पर भी क्रेम उले आठ्सों बीस रुपाई आए और क्रेमोली के माना है एक्स थी और यह बताओ हम लाज कैसे निकालते हैं क्रेमोली क्या एक्स से हम घटा देंगे 650 रुपाई अब रश्म के सब्सक्राइब ध्यान दीजेगा करा 800 रुपए में बेचने पर उतना ही लाव होता है जितना 650 रुपए बेचने पर हानी होती मालों जैसे एक लाव एक रुपए हुआ तो हानी भी एक रुपए मतलब दोनों बराबर हैं तो इसका मतलब को आपस में क्या कर द प्लस में तो क्या हो जागा 820 प्लस 650 तो यहां पर एक्स बराबर क्या हो जाएगा इधर जोड़ लेते हैं जीरो और पांदो शाथ और आप्छा चाउदा और यह दो मुल्टिप्लाइम इधर आगा डिवाइड में तो एक्स का मान हमें यहां से मिल जाएगा दो शक्त क्या हो जूट है दो पंचे दस हैना तो 335 यह चाउप पाइटीस रुपाइज हमारा क्या हो गया चांफ्राइश कर रहे हां यह हमें ग्यार करना था और यहां पर आपका डी आक्सम्स होगा गा वीडि ज़िए चनल पर नया है ली तक सब्सक्राइब नहीं के तलिजिए कि